नमस्कार, क्रांती ओएसा में आपका स्वागत है एक व्यापारी ने बजार से कुछ सामान खरीदा सामान भारी हुने के कारण उसने उसे चोगने के लिए एक गधा भी किराय पर लिया गधे का मालिक भी साथ था गर्मियों के दिन थे और दोनों चलते-चलते ठक गए थे इसलिए वे एक जगह बैठकर आराम करने लगे गधे की परचाई देखकर व्यापारी उसमें बैठने लगा अचानक गधे का मालिक चीखा, हटो यहां से मैंने तुम्ही गधा की राय पर दिया है उसकी परचाई नहीं, परचाई पर मेरा हक है इस बात को लेकर दोनों में बहस चिर गई उन्हें लड़ते देखकर गधे ने सोचा सुनेहरा मौका है, दोनों लड़ाई में उल्जे हैं और किसी का ध्यान मेरी और नहीं है भाग चलता हूँ, गधा चुपचाप वहां से भाग निकला